ओम शांति। आपका प्रश्न है, क्या कुत्ते को आत्मा दिखाई देती है? कुत्ते में सूंघने की शक्ति कहो, धरती की वाइब्रेशंस को भी अनुभव करने की शक्ति कहो, वो है। परंतु आत्मा को हम संसार के किसी भी साधन के द्वारा किसी भी रूप से देख नहीं सकते। और आत्मा को बिना देह के तो कोई भी कोई भी आधार नहीं है जिसके द्वारा हम उसे देख सकें या अनुभव कर सकें। आत्मा की उपस्थिति शरीर के द्वारा ही व्यक्त होती है। कोई भी आत्मा यदि कहीं आएगी, उसे कुछ भी करना है, उसे बोलना है, तो वो जरूर किसी दूसरे जीव का आधार लेगी। उसको शरीर चाहिए। बिना शरीर के देखना, बोलना, सुनना नहीं कर सकता। परंतु आत्मा को स्वयं गति करने के लिए कोई आंखें की जरूरत नहीं है, वो अपना उसी ही स्पीड से जा सकती है, उसी स्पीड से आ सकती है और उसे ये भी मालूम है कि मुझे कहाँ जाना है और क्या करना है। वो तो उसे रास्ता देखने की जरूरत नहीं, उसे पहाड़ रास्ते में आएगा ये देखने की जरूरत नहीं, क्योंकि उसके लिए ये संसार की चीजें क्रॉस करने में रोकने वाली नहीं है। चाहे पहाड़ आए, चाहे नदी आए, चाहे कुछ भी आए, वो सब कुछ पार करके केवल अपने डेस्टिनेशन तक सीधा जाती है। हमें देखने की जरूरत पड़ती है कि हमें कहाँ से गुजर सकते हैं, कहाँ से नहीं गुजर सकते, क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते। परंतु कोई भी आत्मा को नहीं देख सकता, किसी भी साधन से आत्मा को नहीं देखा जा सकता, तो कुत्ता भी आत्मा को नहीं देख सकता।
हाँ, आत्मा किसी दूसरे शरीर का आधार लेकर कोई एक्टिविटी कर रही है, उस एक्टिविटी से समझ सकता है, एक्टिविटी को समझ सकता है, परंतु आत्मा को देखा या समझा नहीं जा सकता, पहचाना नहीं जा सकता। ठीक, ओम शांति। और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न हो तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।